नमस्कर बच्चो मेरा नाम मोहमज शाबोदिन है जड़पी एच्चेस छेबर्ती मरकुक मंडल है बच्चो आज का पाठ है क्रिया आज हम क्रिया के बारे में सीखेंगे क्रिया की परिभाषा इस प्रकार है जिन शब्दों से किसी कार्य को करने या होने का पता चले उसे क्रिया कहते हैं हम सारे दिन कोई न कोई काम करते रहते हैं या कार्य करते देखते हैं कुछ उदाहरन इस तरह देखिए मुझे लिखना है, मैं पढ़ रहा हूँ, मां खाना पका रही है यहाँ पर आप इन वाक्यों में देखेंगे तो पता चलता है कि कुछ काम हो रहा है जैसे कोई कह रहा है, मुझे लिखना है, लिखना एक कार्य है दुसरे वाक्यों मैं पढ़ रहा हूँ, इसमें पढ़ना एक काम है मां खाना पका रही है, इसमें पका रही काम है क्रिया वर्तमानकाल में होता है, भूतकाल में होता है और भविशकाल में भी होता है जैसे उदाहरन के लिए देखेंगे तो मैं लिख रहा हूँ वर्तमान काल में मैंने लिखा बूत काल में हुआ मैं लिखूंगा भविश्य काल में हो गया चलो बचो अब क्रिया के बेद पर प्रकाश डालेंगे क्रिया के दो बेद होते हैं एक सकर्मक्रिया और दुसरा अकर्मक्रिया सकर्मक्रिया का परिवाशा देखिए सकर्मक्रिया में करता के काम का प्रभाव किसी अन्य कर्म पर पढ़ता है इससे सकर्मक्रिया कहते हैं जैसे राम अखबार पढ़ रहा है रमा सितार बजा रही है इन वाक्यों में राम क्या पढ़ रहा है राम अख़बार पढ़ रहा है राम करता के स्थान पर है अख़बार अन्य विशय यहनी चीज यह कोई वस्तू है क्या करता का फल कर्म चीज कोई अन्य चीज पर पढ़ रहा है रमा सितार बजा रही है रमा इस वाकि में रमा करता हो गया और सितार अन्योवस्तु या विशे हुआ अब देखिए बचो अकर्मक्रिया इसमें कर्म नहीं होता करता के काम का प्रभाव किसी पर ना पढ़कर स्वयम करता पर पढ़ता है जैसे उदाहरन के लिए देखिए बचो बच्चा रो रहा है राजन बजा रहा है इन वाकियों में बच्चा स्वयम रो रहा है राजन स्वयम बजा रहा है इसलिए इसमें राजन स्वयम बजा रहा है करता का प्रभाव किसी किसी पर ना पढ़ कर स्वयम करता पर पढ़ता है ठीक है बच्चो? इस वीडियो से हम क्या सीखे है? हाँ, बिल्कुल सही बच्चो, क्रिया का परिबाशा और क्रिया के बेद के बारे में हम सीखे हैं है ना बच्चो? अब हमें मुल्यांकन के तौर पर एक रिविजन टेस्ट लिखेंगे चलो बच्चो, रिविजन टेस्ट पहला प्रश्ण, क्रिया का परिबाशा लिखिए दूसरा प्रश्ण क्रिया के बेद कितने हैं उनके नाम लिखो तीसरा प्रश्ण सकर्मक क्रिया के कुछ उदाहरन वाक्य लिखो चौता प्रश्ण अकर्मक क्रिया के कुछ उदाहरन लिखो ठीके बच्चों फिर मिलेंगे धन्यवाद